साधू और नर्दकी किसी गाउं में एक साधू रहता था जो दिन भर लोगों को उपदेश दिया करता था उसी गाउं में एक नर्दकी थी जो लोगों के सामने नाच कर उनका मन बहलाया करती थी एक दिन गाउं में बाढ़ा गई और दोनों एक साथ ही मर गए मरने के बाद जब ये दोनों यमलोग पहुँचे तो इनके कर्मों और उनके पीछे चिपी भावनाओं के आधार पर इने स्वर्गिया नर्ग दिये जाने की बात कही गई साधु खुद को स्वर्ग मिलने को लेकर पूरा आस्वस्थ था वही नर्दकी अपने मन में ऐसा कुछ भी विचार नहीं कर रही थी नर्दकी को सिर्फ फैंसले का इंतजार था तभी घोशना हुई कि साधु को नर्ग और नर्दकी को स्वर्ग दिया जाता है इस फैंसली को सुनकर साधू गुसे से यमराज पर चिलाया और क्रोधित होकर पूछा यह कैसा न्याय है महाराज मैं जीवन भर लोगों को उब्देश देता रहा और मुझे नर्ग नसीब हुआ जबकि यह इस तरही जीवन भर लोगों को रिजाने के लिए नाचती रही और इसे स्वर्ग दिया जा रहा है ऐसा क्यों यमराज ने सांत भाव से उत्तर दिया यह नर्ग की अपना पेट भरने के लिए नाचती थी लेकिन इसके मन में यही भावना थी कि मैं अपनी कला को इस्वर के चड़ों में समर्पित कर रही हूँ जबकि तुम उपदेश देते वे भी या सोचते थे कि कास तुमें भी नर्ग का नाचत देखने को मिल जाता हे साधू लगता है तुम इस स्वर के इस महत्वपून संदेश को भूल गए कि इनसान के कर्म से अधिक कर्म करने के पीछे की भावनाएं मायने रखती हैं अता तुमें नर्ग और नर्दिकी को स्वर्ग दिया जाता है प्लीज वीडियो को लाइक और सेयर करें वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद